बहुत बड़ी खबर है और ये बहुत रिस्क लेके मैं बता रहा हूँ, इसको शेयर ज़रूर करना, अगर क्योंकि इसको अगर शेयर नहीं करोगे तो मुझे लगा मैं बेकार में इतनी रिस्क लेके आपको बता देता हूँ और आप तो कुछ करते नहीं बाद में। और ये मेरे से रिलेटेड नहीं है, ना ही गवर्नमेंट से रिलेटेड है, ये sushant singh rajput से रिलेटेड है, जिसकी सारी की सारी खोज यही चल रही है। दुनिया के सारे लोग, जब जब मैंने नंबर दिया था बहुत लोग फ़ोन इसीलिए करते कि क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ। मैंने मैक्सिममली यही बताता हूँ कि पर्सनली तो मैं नहीं बता सकता, वीडियो जो भी बताऊँगा वीडियो में बताऊँगा। सो प्लीज़ शेयर करो इस लोगों के लोगों के साथ हर चीज़ में। इसमें इस वीडियो में बताऊंगा कि वाकई में किसको बुलाया, दीपेश को क्यों बुलाया सीबीआई ने, क्या क्या हुआ इसके पीछे, कब बुलाया, क्या हुआ, क्या नहीं चीज़ें हुई, इसके कंक्लूजन क्या निकला, ये बताऊंगा इस वीडियो में। और बहुत अंदर से खबर निकाल के लाता हूँ। और जब ये खबर भी मैं तभी दे रहा हूँ, मुझे पता है कि जो इन्फॉर्मेशन लेनी थी सीबीआई को वो ले चुकी है। इसके इस खबर को देने के बाद अब कोई अलर्ट नहीं होगा, क्योंकि अलर्ट जिनको होना था ना, जो भाग सकते थे, वो ऑलरेडी उनको पास पता चल चुकी है खबर। तब मैंने बोला कि चलो अब बताने में कोई रिस्क नहीं है, क्योंकि बहुत ऐसी खबर है जो मुझे पता है, लेकिन वो खबर मैं बाहर आगे नहीं देना चाहता, क्योंकि मैं अपने चैनल से ज़्यादा प्यार सुशांत के जस्टिस से करता हूँ। क्योंकि ये चैनल भी तो सुशांत ने बनाया था मेरा इक्कीस अगस्त दो हज़ार आठ को, वो मेरे डांस के लिए बनाया था, लेकिन अब उसके लिए काम आ रहा है। लेकिन यह बात मेरे चैनल की नहीं, मुझे पता है जिस दिन सुशांत को जस्टिस मिलेगा मेरा करियर ऐसे ही ओपन हो जाएगा, ऊपर हो जाएगा, मैं कहीं का कहीं पहुंच जाऊंगा। वो जस्टिस लॉ की तरफ से मिलता है तो भी, और अगर वो सुशांत की आत्मा लेती है तो भी। इसके एक्सप्लेनेशन मैंने बहुत बार दे चुका हूँ। इस वीडियो में अपन प्रैक्टिकली न्यूज़ की बात करते हैं कि क्या है मामला। आगे बढ़ने से पहले मैं हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करता हूँ, ऐसी कोई भी खबर इंस्ट्रिक्टली आ सकती है, उसके लिए आप बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए, क्योंकि वो वीडियो डिलीट होने के पहले आप डाउनलोड कर सको। और सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए प्लीज़, और इस वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो तड़प रहे बेचारे। उसमें से नब्बे परसेंट लोग मुझ पर ट्रस्ट करते हैं, लेकिन उसमें से हंड्रेड के हंड्रेड परसेंट लोग सुशांत की जस्टिस चाहते हैं। तो कम से कम जो दस परसेंट है जो नहीं देखते मुझे, उनको पास भी पहुँचाइए, ताकि वो लोग कम से कम सुशांत की न्यूज़ को तो सच उनके पास पहुँचे, क्योंकि उनके लिए भी मेरे दिल में सिंपैथी है कि यार कम से कम वो बेचारे रो धो रहे सुशांत के लिए ना, वो चाह रहे सुशांत को जस्टिस मिले। कुछ लोगों की गलत अफवाहों की वजह से शायद मुझसे दूर है, लेकिन वो सुशांत के लिए तो लीगल है ना, तो उनके पास भी पहुँचाइए खबर, बिल्कुल पहुँचाइए। तो चलो मैं इस बारे में बता देता हूँ। दीपेश सावंत, दीपेश सावंत वो है जो झाड़ू पोछा करता था सुशांत के यहाँ पे, कुत्ता उत्ता घुमाता था उसका। तो ये दीपेश सावंत बेसिकली जिस तरह के उसके फ़ोटोज़ वगैरह आए, उसके पीछे का बैकग्राउंड ये है कि वो है एक तरह से आ, क्या है, उसके शक्ल से समझ में आ जाता है आपको, मुझे बोलने की ज़रूरत नहीं है। वो आज क्या कर रहा है, वो आज फरहान अख्तर के घर पे है, जो उसको कुत्ता उत्ता घुमाता है उसका, ये सब चीज़ें वो आज कर रहा है। लेकिन सीबीआई ने सीबीआई ने दीपेश सावंत को बुलाया।
ये कंफर्म्ड न्यूज़ है, परसों या लेकिन कल, दोनों में से एक चीज़ है, परसों या कल बुलाया, क्योंकि जिस जिसने भी मुझे एक इन्फॉर्मेशन दी वो ज़्यादा फ़ोन पे बात नहीं कर सकता था और इंटरनेट कॉलिंग पे बात किया है। तो यही बताया कि सर आप ये है, पहले तो मेल किया, सर आपका आपका दूसरा एक मेल आईडी बनाइए और उस पर एक फेसबुक अकाउंट ओपन करिए और उस पर मैं आपको कॉल कॉल करता हूँ दूसरे नंबर से, और फिर आपको दूसरे नंबर मतलब दूसरे आईपी एड्रेस से, फेक फेक मतलब नया एफबी अकाउंट से, और फिर आपको उस पर इन्फॉर्मेशन देता हूँ। ये पूरा उसने मेल किया, फिर उधर से बोला, फिर उसने मेरे को इन्फॉर्मेशन दी कि कल दीपेश को बुलाया गया, कल या परसों। उसने कुछ मैंने भी सुना नहीं क्योंकि रिकॉर्ड तो नहीं होता था फेसबुक पे, तो और मैं वैसे भी रिकॉर्ड उन लोगों के नहीं करता जो मुझे सोर्सेज से इन्फॉर्मेशन देते हैं। मैं नहीं चाहता कोई मुझे सोर्स मेरा इन्फॉर्मेशन दे और मैं उसको फंसाऊँ। ये कोई भी रिपोर्टर्स या कोई भी सच्चा इंसान नहीं करेगा। बाकी के लोग फेक रिकॉर्डिंग करते हैं और पता नहीं क्या क्या, छोड़ो, अपने चैनल के लिए जस्टिस को भी बेकार समझते हैं। क्योंकि आपको पता होगा एक बात, जो मेरा call recording viral call recording किया, वो ऑडियो रिकॉर्डिंग मैंने सीबीआई के लिए किया था कि जो संदीप के जीजा के साथ थी, और वो रिकॉर्डिंग इन्होंने बिना पूछे वायरल कर दी। फिर भी उसके बाद मुझे किस तरह से कन्विंस करना पड़ा उस इंसान को सीबीआई के पास लेके जाने को, मुझे पता है बात, किस तरह से मुझे परेशानी झेलनी पड़ी। क्योंकि अगर वायरल नहीं होती वो रिकॉर्डिंग तो आराम से, क्योंकि उससे पहले भी वो सीबीआई के पास गया, बहुत अच्छे से गया, लेकिन वो वायरल होने के बाद मुझे कितना परेशानी झेलनी पड़ी। और इन लोगों ने, जिन जिन लोगों ने उसको वायरल किया वो किस लिए किया? अपने यूट्यूब चैनल चमकाने के लिए। अरे वो रिकॉर्डिंग मेरी थी, मैं खुद ही डाल सकता था कभी भी अपने चैनल पे, लेकिन नहीं डाली, इन लोगों ने डाल दी। उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता जस्टिस के लिए, उनको अपने चैनल चमकाने। एक बार भी उन्होंने नहीं सोचा। और बहुत सारे लोगों ने ऑस्ट्रेलिया वाला चोर ये वो सब, इनको सबको मैंने बोला था कि मत डालो, डिलीट करो अभी, इससे प्रॉब्लम होगा, जस्टिस में प्रॉब्लम होगा, मैं जो कलेक्ट कर रहा हूँ लोग, लेकिन कोई फ़र्क नहीं पड़ता इनको, इनको घंटा लेना देना नहीं है सुशांत से। ये तो चाहते हैं कि सुशांत का जस्टिस और दस साल बाद मिले, क्योंकि इनके चैनल चलते रहे। मैं चाहता हूँ कल मिले जस्टिस, क्योंकि इसका जस्टिस मिलते ही मेरा पर्सनल क्या फ़ायदा है वो छोड़ दो, सुशांत के जस्टिस मिलते ही एक तो सुकून होगा कि एक ज़िंदगी में लड़ाई लड़ी जिसने मैं अपनी जान की बाजी लगा दी, मैंने सब कुछ खो दिया, जस्टिस तो मिला। और वैसे ही उसको जस्टिस मिलने के बाद वो खुद उसका ध्यान मेरी तरफ जाएगा और मैं आसमान की बुलंदियों को छूगा, ये मुझे गारंटी है। चलो आगे बढ़ते हैं, मैं क्या बात करूँ, ये सब बातें बोल के मुझे भी। तो दीपेश को कल या परसों दोनों में से एक दिन बुलाया गया <clears throat> ये बारे में पूछने के लिए, क्योंकि अंदर जो इन्वेस्टिगेशन रूम होती है वहाँ कोई जाता नहीं, लेकिन ये बुलाया गया और इस बारे में जाते वक्त सेम बैग जो दीपेश सुशांत के घर से बाहर लेके जा रहा था और मिस्ट्री गर्ल को दिया था, वो बैग सेम लेके बुलाया गया। उस सेम बैग हाथ में दिखा है और अब उस बैग में क्या है क्या नहीं है ये पूछा गया है, सारी चीज़ें पूछी गई है। मिस्ट्री गर्ल तो सीबीआई को पता है कौन है, लेकिन उसके बाद अब दीपेश से क्या निकाला है, इतने दिन बाद उसको क्यों बुलाया और क्या हुआ, इसका रिजल्ट क्या निकलेगा। अब इसका रिजल्ट ये निकला है कि ऑफ कोर्स वो जहाँ काम करता है वहाँ से पूरे इंडस्ट्री को खबर पहुँच गई होगी कि दीपेश को बुलाया। इसके लिए मैंने आपको ये न्यूज़ बता रहा हूँ क्योंकि वहाँ से ऐसे ही पता लग चुका है सबको। तो अब इसके ये इन्फॉर्मेशन जो मैं आपको दे रहा हूँ इससे इस केस पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा क्योंकि सबको वैसे ही पता चल चुका है, लेकिन आपको नहीं पता कि सीबीआई क्या काम कर रही है क्या नहीं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सीबीआई पॉजिटिवली काम कर रही है या निगेटिवली, क्योंकि मुझे एक सोर्सेज से ये भी खबर मिली है कि सीबीआई ये प्रूफ करने वाली है, जबकि हालांकि नहीं है, ये बिल्कुल झूठ है, लेकिन सीबीआई के ऊपर प्रेशर है और ये प्रूफ करने के लिए बताया जा रहा है कि दीपेश सावंत वहाँ से उस बैग में सुसाइड लेटर लेके निकला है और उसमें किसी का नाम है जिसको वो बकरा बना के करने वाले हैं और ये केस अबिटमेंट ऑफ सुसाइड की तरफ चला जाएगा। ये किसी के ऊपर प्रेशर डाल के सीबीआई से ये काम करवाने की कोशिश की जा रही है। ये सिर्फ सोर्सेज के थ्रू आई हुई खबर है, पुख्ता मैं नहीं बोलता हूँ, लेकिन इसकी खबर मैंने कई I think दो हफ्ते पहले दी थी मैंने दीपेश और इसकी खबर, लेकिन ये आज जब दीपेश को बुलाया जा रहा है और वही बैग लेके बुलाया जा रहा है तो शायद ये भी हो सकता है और ये भी हो सकता है कि शायद वाकई में इन्वेस्टिगेशन कर रही हो, कुछ और चीज़ें पूछ रही हो। मैं भी दोनों चांसेस है, मैं सीबीआई के ऊपर क्लेम नहीं करूंगा और ना ही बीजेपी या किसी के ऊपर अभी फ़िलहाल इस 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 टॉपिक के बारे में, इस न्यूज़ के बारे में, क्योंकि कंफर्म मुझे भी नहीं पता। मुझे जो बातें पता है मैं आपको बता रहा हूँ और इसके कंक्लूजन जो मुझे लग रहा है एनालिसिस करके उसके रिजल्ट मैं आपको बता रहा हूँ। दोनों हो सकते हैं, पॉसिबिलिटीज़ दोनों हैं। आइदर में भी चांसेस कि वो अचानक बोल दे कि नहीं थ्री ज़ीरो टू लगेगा, तो हो सकता है थ्री ज़ीरो टू लगेगा और फिर दीपेश के थ्रू उसको गवाह बना के और बाकी सारी चीज़ें होगी। या आइदर ये भी हो सकता है कि आ, ये जो मैंने पहले बताया कि सुसाइड लेटर उसमें से करेंगे, क्योंकि सुशांत के हैंडराइटिंग के लिए ढूंढ रहे हैं लोग, बॉलीवुड के लोग ढूंढ रहे हैं कि सुशांत का हैंडराइटिंग कौन निकाल सकता है। बहुत तड़क से काम चालू है, यही तो मैंने खबर दी थी पहले। पता नहीं क्या होगा, लेकिन ये ज़रूर है, शिट कीड़े मकोड़े आते हैं, तो ये ज़रूर है कि कुछ भी रिजल्ट आ सकता है और कभी भी आ सकता है, और कुछ ऐसी इंटरनल खबरें भी आ सकती है और कुछ इंटरनल वायरल वीडियोज़ या पिक्चर्स भी आ सकते हैं। और लेकिन इतनी गारंटी आएंगे मेरे पास पहले, तो मैं अगर इस केस पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता उसका निगेटिव पॉजिटिव फ़र्क पड़ेगा तो मैं ज़रूर शेयर करूँगा। सब्सक्राइब ज़रूर बता दबा दीजिएगा क्योंकि इमीडिएटली आपको डाउनलोड करना पड़ेगा, और बेल आइकन इसलिए क्योंकि आपको बेल आइकन बजेगा तो आप इमीडिएटली डाउनलोड करके रख सकते हो।
और हो सकता है मैं एकदम बहुत ही नॉर्मल सा वीडियो बना बताऊंगा, थंबनेल बहुत नॉर्मल बताऊंगा। थंबनेल शायद मैं ये भी बना दूं कि मेरा डांस क्लास चल रहा है, या फिर मैं इस चैनल पे डांस क्लास तो नहीं डालता हूँ, लेकिन मैं कुछ भी बता सकता हूँ। हो सकता है सलमान, ये छोटी सी खबर दे दूँ कि सलमान जा रहा है पार्टी करने, लेकिन उसमें कुछ और होगा ताकि इनकी खबर ना जाए। ये भी हो सकता है, मे बी पॉसिबल, मैं बता नहीं सकता अभी फ़िलहाल क्या आएगा मेरे पास और मैं क्या डालूंगा और किस तरह से डालूंगा और क्या होगा, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा वो वीडियो रहे, उनकी नज़र पहुँचने तक बहुत सारे लोग डाउनलोड कर सकें, क्योंकि कुछ भी हो सकता है। तो आपको क्या लगता है ऐसा कि क्यों बुलाया होगा दीपेश ने, दीपेश को क्यों बुलाया होगा इतने दिन बाद? नीरज को नहीं बुलाया, पिठानी को तो शायद इनके अंडर में था एन सी बी के, तो शायद सी बी आई भी वहाँ आती जाती होगी। आपको क्या लगता है क्या होने वाला है, क्यों बुलाया और क्यों क्या चीज़ें निकलने वाली है? मुझे तो समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन अगर आपको कुछ भी समझ में आ रहा है इस बारे में तो thank you Sushant at the rate Gmail dot com पर मेल ज़रूर करिएगा एंड प्लीज़ इस वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा। और जिस तरह से मैं अभी फ़िलहाल तो मेरी सिचुएशन बिल्कुल ही नहीं है sushant singh rajput के लिए कोई प्रोटेस्ट या कोई ऐसी चीज़ करूँ जैसे लेटर का हो या फिर आर टी आई फाइल करना हो या ये, क्योंकि ये सारी चीज़ों में बहुत पैसे खर्चा होते हैं जो मेरे पास अभी नहीं है बिल्कुल भी, क्योंकि मेरे खुद के हालात ही सही नहीं है जिस तरह से मैं यहाँ रह रहा हूँ जंगल में। तो अभी फ़िलहाल तो मेरा ये हो चुका है, दोपहर का जो खाना होता है, मैं यहीं पे किसी दिन आपको जंगल में बताऊँगा खाना किस तरह से बनाते हैं। तो ये बना के मैं इधर ही अपनी चटाई डाल के सोता हूँ। तो यहाँ हालत तो ये है, लेकिन रात को बहुत सारे लोग मेरे को पूछते हैं कि रात को सर आप जंगल में सोते हो क्या? तो मैं जंगल में नहीं सोता हूँ रात को, दूर यहाँ पे टेंट लगते हैं, नहीं घर तो नहीं होता है लेकिन टेंट लगते हैं, टेंट में अच्छी फैसिलिटी होती है, कंबल वम्बल सब कुछ होता है, तो वहाँ पे सोते हैं, सोता हूँ मैं। तो वहाँ कुछ ज़्यादा चार्जेस नहीं लगते मेरे को, तीन चार लोग होते हैं एक टेंट में और ज़्यादा नहीं, हंड्रेड रुपीज़ पर नाइट होता है। तो वहाँ पे मैं सोता हूँ और यहाँ दिन में जंगल में रहता हूँ। तो ये सिचुएशन है, लेकिन ऐसी सिचुएशन में मैं कुछ कर सकूँ ये तो नहीं है, हाँ यूट्यूब के ज़रिए मैं करूँगा। और thank you so much जितने भी मेरे सोर्सेस हैं जो आप जो भी इन्फॉर्मेशन मुझे देते हैं, thank you so much. आप बिल्कुल बिंदास दे सकते हैं मुझे सोर्सेस इन्फॉर्मेशन, और अगर मैं जो मेरे साथ कनेक्टेड है ऊपर के अथॉरिटीज़ में उनको ज़रूर पूछूंगा, इससे केस को कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, नहीं पड़ता है तो मैं ऑफकोर्स शेयर करूँगा ये बात, don't worry about that. मैं किसी से डर के ऐसा कभी हो ही नहीं सकता कि मैं डर के मारे शेयर ना करूँ, बिंदास अपने खुद के चैनल पर डालूँगा, मुझे कोई फेक चैनल बना के उस पर डालूँगा ये सब मैं नहीं करूँगा, अपने चैनल पर बिंदास डालूँगा ना मुझे आ, किसी चीज़ का डर है, क्योंकि डर उनको होता है जिनके पास कुछ हो, मेरे पास तो कुछ है ही नहीं खोने के लिए, जो था वो सब कुछ चला गया। चलो thank you so much. वैसे आप सबको ये न्यूज़ देते हुए मुझे अच्छा लगता है, लेकिन और अच्छा लगेगा नेक्स्ट टाइम न्यूज़ देने में अगर इसके व्यूज़ ज़्यादा आते हैं, मुझे लगेगा कि नहीं लोग आज भी सुशांत केस में इंटरेस्टेड है। तो प्लीज़ शेयर करिए इस वीडियो को।